Good Health Channel पे आज विस्तार में बात करते हैं एंटिबाइटिक्स के बारे में जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा एंटिबाइटिक्स यूज होती है बैक्टिरिल इंफेक्शन के केस में बैक्टिरिया को मारने के लिए या उसके खुरोथ को रोकने के लिए पर ज़ादा अंटिबाइटिक लेने से बैक्टेरिया रिसिस्टन हो जाते हैं, म्यूटेट करते हैं और फिर अंटिबाइटिक भी उन पे असर नहीं करती दूसरा प्रब्लम यह है कि कई सारे broad spectrum वाले अंटिबाइटिक अच्छे बैक्टेरिया को भी मार देते हैं हमारे गट में याने हमारे पेट में कई सारे good bacteria होते हैं जो हमारे digestion में help करते हैं 2017 के रिव्यू ने बताया कि एक अंटिबाइटिक के कोर्स से एक साल तक हमारे गट के bacteria disrupt हो सकते हैं जिससे हमारा digestion कम जोर पर सकता है, metabolic disorder हो सकता है, immunity कम हो सकती है इसलिए Centers for Resist Control कहता है कि हमें unnecessary antibiotics का use जो है वो avoid करना है जिससे अगर आपको viral infection है तो आपको antibiotic लेने की कोई ज़रत नहीं है, उसमें कोई फाइदा नहीं करेगी antibiotic के use को कम करने के लिए आपको bacterial infection को prevent करना है जैसे हाथ दोना अच्छे से, कम से काउंट 20 सेकंड के लिए, या 60% alcohol से हाथ sanitize करना छीकते समय, खासे समय अपने मुग को ठग देना, ताकि वो दूसरों को spread ना हो और पीमार होने पर या infection की symptoms होने पर घर पे आराम करना ताकि वो दूसरों को spread ना हो अपने आसपास साफ सफाई या hygiene maintain करना infected लोगों से दूर रहना इस तरह से आप bacterial infection को prevent कर सकते हैं आपको body का immune system अपने आप automatically infection से fight करता है तो अगर आपको infection severe नहीं है, mild है, तो आप antibiotic drugs लेना avoid करें आपके immune system को उससे fight करने दे natural antibiotics ले सकते हैं एक balance diet की रूप में ये natural antibiotics है, garlic याने लसन अद्रक याने ginger honey याने शहद clove याने long turmeric याने हल्दी oregano ये सब natural antibiotics हैं आपको bacterial infection prevent करने में help करेंगे और mild infection में भी help करेंगे और ये आपके gut bacteria को नहीं मारेंगे body में harmful bacteria को ही मारेंगे अगर आपको पहले से कोई medical condition है कोई घाओ है या bleeding है तो लसन जैसी antibiotic थोड़ा समल के ले जैसे surgery की time पर जैसे लसन जो है वो आपके खून को पतला करता है तो ज़्यादा खाने से आपकी bleeding बर सकती है तो ये natural antibiotics आप रोज थोड़ा ले सकते हैं जब आपको mild infection के symptoms दिख रहे हैं तब आप natural antibiotics ले सकते हैं उसके बाद भी अगर आपका infection बढ़ जाता है कम नहीं होता तो आप डॉक्टर से कंसल करके आइंटिबाटिक ले सकते हैं तो summarize करते हैं आइंटिबाटिक ड्रग्स का overuse ना करे unnecessary use ना करे bacterial infection को prevent करें hygiene रखें healthy balance diet खाएं natural antibiotics अपने balance diet में रखें bacterial infection से बचें और antibiotic की overuse से भी बचें अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें और स्वास्त रहें